हैरान करने वाली तस्वीरें सामने आई है। वहाँ पर तेज हवाओं की वजह से चार की मौत हो गई, जबकि 19 लोग घायल हो गए। मौसम में बदलाव की वजह से वहाँ के कई इलाकों में तेज हवाएँ चली।
जिन्होंने इस्तानबुल में काफी नुकसान पहुँचाया। हवाएँ इतनी ताकतवर थी कि उन्होंने हाईवे पर दौड़ रहे एक ट्रक को उलट दिया। इस हादसे का वीडियो भी सामने आया, जिसमें वो भारी भरकम ट्रक तेज हवा की वजह से बेकाबू होता दिखा। जल्द ही ट्रक के बीच रोड पर पलट गया। हालाँकि लोगों की मदद से किसी तरह उसमें मौजूद ड्राइवर को निकाल लिया गया और इसी तरह एक बहुमंजिला मकान की छत उड़ गई। तस्वीरों में साफ देखा कि तूफान की वजह से उस इमारत की छत देखते ही देखते उड़ गई। इमारतों के मलबे की वजह से सड़क से गुजरने वाले ट्रैफिक पर भी इसका असर पड़ा, जबकि दूसरे लोगों को भी मुश्किलों का सामना करना पड़ा।
कृषि सुधार कानून वापस लेने का बिल संसद के दोनों सदनों से पास हो गया, लेकिन इस दौरान विपक्ष ने इन बिलों को बिना चर्चा के पास कराने पर जोरदार हंगामा किया। केवल सदन के अंदर ही नहीं, सदन के बाहर भी ऐसा ही हुआ।
और कांग्रेस के सांसदों ने संसद परिसर में बनी गांधी प्रतिमा के सामने इकट्ठा होकर प्रदर्शन किया।
संसद भवन में कांग्रेस के सांसद प्रदर्शन कर रहे हैं। गांधी जी की प्रतिमा के सामने इस वक्त राहुल गांधी, सोनिया गांधी सहित तमाम जो कांग्रेस के सांसद हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं।
लोकसभा में कृषि मंत्री ने जैसे ही इस मुद्दे पर बोलना शुरू किया, विपक्ष शोर मचाने लगा। शोरगुल के बीच ही कृषि सुधार वापस लेने का बिल सदन से पास हुआ, जिस पर कांग्रेस ने आपत्ति जताई और चर्चा नहीं होने पर तीखे तेवर दिखाए।
सर देखिए, ये जो फार्म बिल लाए जा रहे हैं, इसमें लिखा है कि कॉन्सिडरेशन एंड पासिंग। तो जब कॉन्सिडरेशन एंड पासिंग के सवाल आते हैं तो चर्चा क्यों नहीं किया जाएगा?
कांग्रेस ने आरोप लगाया कि इससे पहले सदन में इसी तरीके से छह बिल पास कराए गए
और उन पर चर्चा नहीं करवाई गई, जबकि सरकार ने साफ कर दिया कि उसकी मंशा जल्द से जल्द दोनों सदनों में बिल पास करवाने की थी, लेकिन कांग्रेस और दूसरी विपक्षी पार्टियों ने इसका संसद में विरोध किया। सौ बात की एक बात यह कि पिछले एक साल।
और सदन में हंगामा किया, जिसके बाद लोकसभा स्पीकर गुस्से में आ गए और उन्होंने विपक्षी सांसदों के रवैये को चर्चा नहीं होने के लिए जिम्मेदार ठहराया।
आपको पर्याप्त समय, पर्याप्त अवसर दूँगा, लेकिन बेल में आने के बाद चर्चा नहीं होती कभी विधेयक पर।
जबकि सरकार ने साफ कर दिया कि उसने देश हित में जो फैसला लिया उस पर वो बिना समय गंवाए दोनों सदनों की मोहर लगवाना चाहती थी।
The intention of government was very clear that today we should pass it in Lok Sabha and subsequently we wanted to take it in Lok Rajya Sabha.
कुछ दिन पहले पीएम ने ऐलान किया था कि संसद का शीतकालीन सत्र शुरू होते ही तीनों कृषि सुधार बिल वापस होंगे और सरकार ने वो वादा पूरा किया।
दिल्ली के नेब सराय इलाके से हैरान करने वाला एक वीडियो सामने आया है। वहाँ पर झुग्गियों में लगी आग से हड़कंप मच गया। बताया गया कि शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग लगी।
जिसने जल्दी ही झुग्गियों की पूरी बस्ती को अपनी चपेट में ले लिया। इस हादसे की तस्वीरें भी सामने आई, जिसमें हर तरफ भीषण आग की लपटें उठती हुई दिखाई दी। इन लपटों ने वहाँ झोपड़ियों की कतार को चपेट में ले लिया। एक एक कर कई झोपड़ियाँ जल गई। जानकारी मिलने पर दमकल की बीस से ज्यादा गाड़ियाँ वहाँ पर भेजी गईं, जिन्होंने आग बुझाने का काम शुरू किया, लेकिन आग इतनी जबरदस्त थी कि इन दमकल कर्मियों को भी काफी देर तक जूझना पड़ा। तस्वीरों में दमकल कर्मी आग बुझाने में पूरी ताकत झोंकते हुए नजर आए।
बीस गाड़ियाँ यहाँ मौके पे काम कर रही हैं, आग कंट्रोल में है।
हालाँकि इस आग में किसी को चोट तो नहीं आई, लेकिन बस्ती की कई झुग्गियाँ जलकर पूरी तरह से राख हो गईं।
इटली के रेजो क्लाब्रिया में समंदर में फंसे 250 शरणार्थियों को सुरक्षित बचा लिया गया। बताया गया कि ये लोग एक अफ्रीका के देशों से भूमध्य सागर के ज़रिए इटली के करीब पहुँचे थे।
लेकिन समंदर में उनकी नाव खराब हो गई, जिसकी वजह से सभी यात्रियों की जान पर बनाई। जानकारी मिलने पर इटली के कोस्ट गार्ड के जवान वहाँ पहुँचे और बचाव अभियान शुरू किया। सामने आई तस्वीरों में शरणार्थियों की लकड़ी की नाव लहरों में हिचकोले खाती दिखाई दी। मछली पकड़ने वाली इस छोटी नाव में इतने लोग सवार थे कि उसमें पैर रखने की भी जगह नहीं थी। कुछ लोग तो नाव की छत पर भी सवार नज़र आए। जैसे ही बचाव दल वहाँ पहुँचा, नाव में मौजूद लोग उन्हें मदद के लिए पुकारने लगे। इन लोगों को बचाने के लिए आधी रात में ही बचाव अभियान चलाया गया और सभी लोगों को नाव से निकालकर किनारे पहुँचाया गया। नाव में 40 बच्चे भी सवार थे जिन्हें सुरक्षित बचा लिया गया।
और ग्लेन मैक्सवेल आरसीबी में बने रहेंगे।
आईपीएल की टीम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने विराट कोहली और ग्लेन मैक्सवेल को फिर से टीम में रिटेन कर लिया। लखनऊ पहुँचे राजस्थान के सैकड़ों बेरोजगार छात्रों की कांग्रेस दफ्तर के बाहर भूख हड़ताल तीसरे दिन भी जारी रही। इस दौरान प्रदर्शनकारी छात्रों ने प्रियंका गांधी से नौकरी दिलाने की मांग की। दक्षिण अफ्रीका में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले बढ़ने के बाद जोहान्सबर्ग में वैक्सीनेशन की रफ्तार बढ़ा दी गई। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कोरोना वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचाव के लिए लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने के साथ साथ बूस्टर डोज लेने की सलाह दी।